नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत आपका मेरे चैनल पर। मोर पंख माखन बांसुरी, कान्हा आया शोर मचा। मोर पंख माखन बांसुरी, कान्हा आया शोर मचा। हर हृदय किसना बसता, द्रौपदी की लाज बचा। द्रौपदी की लाज बचा, कंस को मौत के घाट उतार, गोपियों संग रास रचा। गोपियों संग रास रचा, अर्जुन को सही राह दिखला। राधा संग राधा संग बस तू ही जचा, राधा संग बस तू ही जचा। तो दोस्तों, मेरी ये पंक्तियाँ समर्पित हैं इस पुस्तक को श्री कृष्ण कथामृतम। आप देख सकते हैं, और इसकी रचयिता हैं किरण सिंह जी। आज मैं इस पुस्तक के बारे में बात करूंगी। यह एक खंड काव्य है और इसका मूल्य है दो सौ पचास रुपये, पृष्ठ उन्यासी, पेपर बैक में दो हज़ार चौबीस में प्रकाशित हुई है। श्वेत वर्णा प्रकाशन नोएडा से आई है और ये बाल खंड काव्य, जैसा मैंने बताया, परिचय देना चाहूँगी किरण जी का। ग्राम मजोहा, जिला बलिया, उत्तर प्रदेश में जन्मी, पटना बिहार निवासी हैं। इन्होंने स्नातक किया है और सितार में संगीत प्रभाकर किया है। इनकी सोलह पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी हैं। काव्य, बाल साहित्य, कहानी, लघु कथा, उपन्यास, मुक्तक, संस्मरण, ये इनकी विधाएं हैं। उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान द्वारा सुभद्रा कुमारी चौहान महिला बाल साहित्य सम्मान और सूर पुरस्कार मिल चुका है। बिहार हिंदी साहित्य सम्मेलन से इन्हें साहित्य सेवी सम्मान मिल चुका है। साहित्य चूड़ामणि सम्मान, दैनिक जागरण द्वारा वुमन अचीवमेंट अवार्ड, ये सभी इनको मिल चुके हैं। यह पुस्तक इन्होंने समर्पित की है कुमार ऋषि जी को। देखिए, इन्होंने, मैं बताती हूँ इन्होंने क्या लिखा है। इन्होंने लिखा है कि मेरे प्रथम पुत्र कुमार ऋषि आनंद को समर्पित। इन्होंने अपने पुत्र को समर्पित की है कि बाल कृष्ण रूप में ऋषि की इसी तस्वीर को देखते हुए मेरी आंखें तो बरस पड़ी, लेकिन मेरी कलम चलकर रच दी श्री कृष्ण कथामृतम। ऋषि को भगवान इतना ज़्यादा प्यार करते थे कि उसे अपने पास बुला लिया। बहुत दुखद। और अब मैं बात करूंगी आशीर्वचन की। भगवती प्रसाद द्विवेदी जी ने लिखा है कि लीला पुरुषोत्तम कृष्ण चरित्र को केंद्र में रख कर रची गई है ये काव्य कथा श्री कृष्ण कथामृतम, जो बच्चों को कविता और कहानी का एक साथ आस्वाद देती है और सरसता इसकी जान है और हर सर्ग में खेल खेल में कोई ना कोई संदेश भी सहज ही हासिल हो जाता है। और उसमें आगे लिखा है कि शिशुओं बालकों के लिए अनमोल सौगात है। या बच्चों की जानी मानी कवित्री किरण जी को इसके लिए हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं।
और इन्होंने, किरण जी ने एक चिट्ठी बच्चों के नाम लिखी है, जिसमें इन्होंने कहा है कि जब मैं आप बच्चों को देखती हूँ तो आप में मुझे कृष्ण जी की छवि दिखाई देती है। तो मैंने सोचा क्यों ना श्री राम कथामृतम की तरह श्री कृष्ण कथामृतम भी लिख दूं। जब मैंने ऐसा सोचा तो मेरी कलम अपने आप चलने लगी, जैसे लगा कि कृष्ण जी ने मेरी कलम में जादुई मंत्र फूंक दिया है। और इस बार कृष्ण की कथा सार छंद में तैयार हो गई है। और समीक्षा की बात करें तो आ, मैं बता देती हूँ, इसमें रंगीन चित्र हैं, बहुत सुंदर सुंदर सतारह अध्याय हैं। बस मैं ये कहना चाहती थी काश कि ये एक अध्याय और लिख देती किरण जी, और वो उपसंहार उसका बना उसको बना लेती। और इसमें आकाशवाणी, जन्म, कंस क्रूरता, कृष्ण मुख, कृष्ण सौंदर्य, शरारतें, बकासुरवध, अघासुरवध, कालिया नाग, ब्रह्मा जी द्वारा परीक्षा, गोवर्धन पूजा, राधा कृष्ण, अक्रूर जी, कुब्जा कुबड़ी भेंट, कंस वध, उग्रसेन नाना का राज्याभिषेक, कृष्ण सुदामा मित्रता, ये सभी इनके ये शीर्षक हैं जिसके अंतर्गत इन्होंने लिखा है। और आकर्षक है, इनमें गेयता है, सरल भाषा है, बच्चों के लिए सीख देने वाला है, अध्यात्म रस धार बही है इनमें। ओज गुण, माधुर्य गुण और प्रसाद गुण तीनों इसमें। अद्भुत रस, वीर रस, करुण, श्रृंगार, भक्ति रस, वात्सल्य रस, ये सभी इसमें हैं। तत्सम तद्भव शब्दों का प्रयोग है, बच्चों को बांधने में सफल है ये। इसे पढ़कर सुनाना होगा किसको? अध्यापक वृंद और अभिभावक, ये सभी दोनों मिलकर अपने बच्चों को सुनाएं ये। और इसमें किरण जी ने लिखा भी है कि इन्होंने श्री कृष्ण के बाल्यावस्था की क्रियाओं को कविताओं में ढाला है। कथामृतम बच्चों में संस्कार अवश्य भरेगी। तो ये थी समीक्षा। और अब मैं आपको कुछ पढ़कर सुनाऊंगी इसमें किस तरह के इन्होंने लिखे हैं। दो दो पंक्तियों में लिखे हैं इन्होंने। उग्रसेन थे नृप मथुरा के, उनके भाई देवक, पद्मावती बनी महारानी, बने हजारों सेवक। कंस महत्वाकांक्षी बेटा, करता था मनमानी, चलो सुनाती हूँ मैं बच्चों अचरज भरी कहानी, अचरज भरी कहानी। कारागृह में डाल पिता को कंस बना खुद राजा, प्रवृत्ति राक्षसी जो थी उसकी, उसका यही तकाजा, उसका यही तकाजा। इस तरह से इन्होंने लिखा। देखिए श्री कृष्ण का जन्म, देखिए इतने सुंदर सुंदर इसके अंदर चित्र हैं।
इन्होंने एक जगह लिखा है कि किया नंद ने नामकरण उस शिशु का कृष्ण कन्हैया, स्वयं बन गए उनके बाबा यशुमती उनकी मैया। एक और देखिए, वृंदावन में कृष्ण कन्हैया गाय चराने जाते, और वहां पर ग्वाल बाल संग जमकर धूम मचाते। एक है अघासुर वध, कंस दिया आदेश दैत्य को वृंदावन में जाओ, वहां हमारा शत्रु कृष्ण है उसे मार कर आओ। वृंदावन में कृष्ण कन्हैया गाय चराने जाते, बैठ तले तरुवर के अक्सर वंशी मधुर बजाते, वंशी मधुर बजाते। बहुत सुंदर। और एक और मैं पढ़ देती हूँ। खोल कृष्ण ने आंखें उनकी दी फिर उनको दीक्षा, कहा करो तुम कर्म करो पर करो न फल की इच्छा, करो न फल की इच्छा, करो न फल की इच्छा। जी दोस्तों, तो किरण जी ने बहुत सुंदर इन्होंने बच्चों के लिए किताब लिखी है। एक्चुअली मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं बचपन से ही हमें अपने धर्म के बारे में जानना चाहिए, अध्यात्म के बारे में जानना चाहिए। इससे क्या होता है कि बचपन से ही बच्चों के भीतर संस्कार उत्पन्न होते हैं, मानवता का पाठ पढ़ाते हैं ये धर्म ग्रंथ। तो मैं तो कहती हूँ कि बहुत बड़ा उपकार किया है किरण जी ने बच्चों पर, जो वे इस तरह की पुस्तकें लिख रही हैं उनके लिए। इससे बहुत कुछ जाने अनजाने हमें बच्चों को भी सीखने को मिलता है कि हमें ऐसा व्यवहार करना चाहिए, ऐसे जीवन जीना चाहिए और ऐसे हमें कृष्ण सुदामा का देखिए आप सभी जानते हैं, मित्रता का कितना अच्छा उदाहरण दिया है इन्होंने कविताओं की पंक्तियों में। तो धन्यवाद दोस्तों, जय श्री कृष्णा। फिर मिलेंगे अगली कड़ी के साथ, तब तक मुझे आज्ञा दें। शुक्रिया।